सो डियर स्टूडेंट्स, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यानी डिस्कस करने जा रहे हैं health assessment 1 BSN third semester LUMHS university के Past McQs को। Have you got to respected students? आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं health Assessment 1 LUMHS university के Past McQs को। ठीक है जी स्टूडेंट्स, तो LUMHS में 2019 से 2023 तक जितने भी health Assessment के पेपर हुए हैं उनमें जो भी MCQs आए हैं, 30 MCQs थे 22 तक, 23 में भी 30 ही MCQs होंगे, क्योंकि अभी जो करिकुलम क्राइटेरिया चेंज हुआ है वो जूनियर्स के लिए हुआ है, उनके लिए नहीं हुआ। बाय द वे, तो 30 MCQs जो आते थे और अभी जो 40 MCQs आपके आएंगे डियर स्टूडेंट्स, उनमें जितने भी MCQs होंगे मोस्टली मोस्टली MCQs इन्हीं MCQs में से आएंगे। ये हरगिज़ ऐसा आप ना सोचना कि हमने जो पैथोफिजियोलॉजी के MCQs डिस्कस किए, फार्माकोलॉजी के MCQs डिस्कस किए, ठीक है डियर स्टूडेंट्स, वो अलग थे, यानी उनका स्ट्रक्चर कुछ अलग था, कोई अलग टाइप का था। ये भी डियर स्टूडेंट्स वैसे ही MCQs हैं, सिर्फ इनकी हमने PDF बनाई है वो इसलिए ताकि इनको अच्छे से हम डिस्कस कर सकें। ठीक है डियर स्टूडेंट्स, जो जितने भी MCQs आएंगे वो इन्हीं MCQs में से मोस्टली रिपीट होंगे। तकरीबन 23 टू 24 MCQs इन्हीं में से MCQs में से रिपीट होंगे। और जो MCQs हमने फेस किए फर्स्ट सेट एच एन यानी health Assessment 1 और health Assessment 2 में, वो MCQs भी इन्हीं में हैं और मैं उनको मार्क करूंगा। आपको ये भी बताऊंगा कि ये MCQs फर्स्ट में आया था, ये MCQs 2 में आया था, ये MCQs फर्स्ट और 2 दोनों सेमेस्टर में आया था। ठीक है जी स्टूडेंट्स, तो चलते हैं हम MCQs के ऊपर, पढ़ते हैं पहला MCQs। तो पहला MCQs स्टूडेंट्स क्या है हमारे पास कि भाई when doing an assessment on a client's eyes the very first thing that a nurse should to look at is। तो क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है कि भाई जैसे ही जब कोई नर्स क्लाइंट पेशेंट की आईज को इंस्पेक्ट कर रहा होता है, देख रहा होता है, उनकी असेसमेंट कर रहा होता है, तो सबसे पहला पहला काम नर्स क्या करता है? ऑब्वियसली सबसे पहला पहला काम क्या करता है, वो एक्सटर्नल स्ट्रक्चर को देखता है, चाहे आंख हो, इसके अलावा कोई भी बॉडी का पार्ट वो इंस्पेक्ट करके देखता है उसके एक्सटर्नल को। ठीक है, उसके बाद वो अंदर झांकता है, देखता है उसकी पीपल की साइज़ को कि कहीं उसको कैटरेक्ट तो नहीं है या कोई ग्लाइकोमा वगैरह तो नहीं है। तो सबसे पहला पहला काम वो क्या करेगा भाई, आई का एक्सटर्नल स्ट्रक्चर देखेगा। ठीक है जी स्टूडेंट्स, तो राइट आंसर हमारे पास क्या है कि भाई द आईज एक्सटर्नल स्ट्रक्चर। ठीक है जी स्टूडेंट्स, यानी कि external structure of the eye.
क्या होगा स्टूडेंट्स? इसका आंसर होगा external structure of the eye, ठीक है। उसके बाद MCQs है डियर स्टूडेंट्स हमारे पास कि भाई while the nurse is inspecting the throat of a client with a tongue blade, the client begins to gag, what this this response indicate to the nurse. कह रहा है कि भाई नर्स इंस्पेक्ट कर रहा है गले को क्लाइंट का, देखिए पेशेंट का गला देख रहा है, उसके टंग को ब्लेड कर रहा है, ठीक है। जब जैसे ही पेशेंट गेग करेगा, ठीक है, तो उसके रिस्पॉन्स को क्या कहेंगे, उसका रिस्पॉन्स क्या इंडिकेट करेगा? ऑब्वियसली उसका रिस्पॉन्स यही इंडिकेट कर रहा है कि भाई उसका काम कर रहा है जो भी है चीज़, तो ठीक है। तो मतलब इसका आंसर क्या होगा कि भाई the client has a functioning response. Patient के क्या क्या है, the client has a functioning response, ठीक है जी स्टूडेंट्स। उसके बाद MCQs है हमारे पास कि during the health history a client begins to talk about her dog and the trouble she is having house breaking the new pet. To help the client return to the health interview, the nurse could use the communication skill. तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा जो स्टूडेंट, इसका राइट आंसर होगा हमारे पास होगा फोकसिंग। फोकसिंग क्यों होगा? क्योंकि भाई हेल्थ हिस्ट्री के अंदर वो क्लाइंट के हेल्थ हिस्ट्री ले रहा है नर्स, ठीक है, और क्लाइंट जो है वो डॉग के बारे में बता जा रहा है, तो यानी वो किसी चीज़ के ऊपर फोकस कर रहे हैं, तो इसका राइट आंसर क्या होगा, फोकसिंग। क्वेश्चन नंबर फोर है हमारे पास कि भाई after inspecting a client's abdomen which assessment technique should the nurse use next. कह रहा है कि भाई ए, सबसे पहले पेशेंट का वो एब्डोमिन इंस्पेक्ट करेगा, इंस्पेक्शन के बाद वो क्या करेगा एब्डोमिन के ऊपर, तो एब्डोमिन के बाद इंस्पेक्शन के बाद वो क्या करेगा, ऑब्वियसली क्या करेगा, अस्कल्टेशन। अस्कल्टेशन क्यों करेगा? क्योंकि एब्डोमिनल जो health एग्जामिनेशन है, फिजिकल एग्जामिनेशन के टेक्निक्स हैं एब्डोमिन के, वो अलग हैं दूसरों से, ठीक है। तो सबसे पहले यह करेगा, इंस्पेक्शन करेगा, उसके बाद अस्कल्टेशन करेगा, ठीक है। तो राइट आंसर हमारे पास का क्या है, अस्कल्टेशन, ठीक है जी स्टूडेंट्स। उसके बाद चलते हैं हम अपने नेक्स्ट MCQs के ऊपर, तो देखते हैं कि नेक्स्ट MCQs क्या है। ये कह रहा है कि nurse Tara ask her client Farhan to clench his jaw as she continued to palpate his head. When she asked him to do this, what is nurse Tara most likely trying to palpate? तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा कि भाई फरहानाज टेम्परोमाइड टेम्परोमाइंडिब्यूलर जॉइंट। क्यों फरहानाज टेम्परोमैंडिबुलर जॉइंट? वो इसलिए क्योंकि ये कह रहा है कि ask her client Farhana to clench his jaw as she continue to palpate, यानी उसको पल्पेट करता रहे, तो इसका क्या होगा कि भाई टेम्पोररी मैंडिबुलर जॉइंट। उसके बाद MCQs हमारे पास कि भाई the nurse is planning to palpate a client's bladder, ठीक है, which area of the abdomen should this palpation be done. Bladder कहाँ पर मौजूद होता है, किसमें, कौन से रीजन में मौजूद होता है ब्लेडर, यूरिनरी ब्लेडर? तो वो होता है हमारा हाइपोगैस्ट्रिक रीजन में। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो उसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा? Hypogastric region. Hypogastric region इसलिए क्योंकि वो हाइपोगैस्ट्रिक रीजन को पल्पेट करेगा, ब्लेडर को पल्पेट करने के लिए, तो ब्लेडर हमारा हाइपोगैस्ट्रिक रीजन में मौजूद है। हमने एनाटॉमी में पढ़े थे ना रीजन्स जो पढ़े थे, ठीक है, right iliac region, left iliac region, ठीक है, lumbar region, right left lumbar region, तो इस ये जो नौ रीजन्स जो थे, तो उस हिसाब से ये कौन से रीजन में आएगा? ये आएगा हमारे पास हाइपोगैस्ट्रिक रीजन में। उसके बाद एमसीक्यूज है भी, a 70 years old male client comes into the clinic with weight loss. एक 70 साल का बूढ़ा पेशेंट क्लिनिक पर आया लो वेट लॉस के साथ एंड डिफ़िकल्टी स्वेलिंग और डिस्फेगिया के साथ। Which of the following should the nurse document for his client? सबसे पहले वो क्या करेगा, क्या करेगा वो सबसे पहले? डिस्फेगिया। क्या करेगा, क्या करेगा जी स्टूडेंट्स? तो उसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा? डिस्फेगिया। क्यों डिस्फेगिया क्या होगा कि उसका वेट लॉस हो रहा है, उसको खाने में खाने में दिक्कत होती है, यानी वो अच्छी तरीके से उसको निगल नहीं पाता, तो ऑब्वियसली इसका मतलब क्या होगा कि भाई वो डिस्फेगिया का मसला है इसके साथ। ठीक है जी स्टूडेंट्स। अच्छा, उसके बाद एमसीक्यू हमारे पास एट है कि भाई a fifteen year old high school student come to the clinic with a one day history of nausea and, उसके बाद दूसरा एमसीक्यूज आगे कंटिन्यू है, and anorexia. He described the pain as uh, generalized yesterday, but today it has localized to the right lower quadrant. यानी राइट लोअर क्वाड्रेंट इसको जहन कर दे। You palpate the left lower quadrant, ठीक है, and the patient experiences pain in the right lower quadrant. आप उसको तकलीफ थी राइट लोअर क्वाड्रेंट में, आपने पल्पेट किया लेफ्ट लोअर क्वाड्रेंट, ठीक है। What is the name of this sign? ये कौन सा साइन होगा? यानी आप जिस जगह पर दर्द है उसको आप उसकी उलट यानी उसके अपोजिट वाली जगह को पल्पेट कर रहे हैं, जिसकी वजह से उसको और राइट वाले जगह पर मसला हो रहा है, ठीक है। तो ये कौन सा साइन होगा? ये डियर स्टूडेंट्स हमारे पास साइन होगा कौन सा? रोजिंग साइंस। रोजिंग साइंस वो साइंस होता है यानी कि आप एक जगह को पल्पेट करें लेकिन उसकी अपोजिट वाली जगह में आपको तकलीफ महसूस हो, तो उसको हम कहेंगे डियर स्टूडेंट रोजिंग साइंस। उसके बाद एमसीक्यूज है डियर स्टूडेंट हमारे पास कि during eye assessment when you ask the patient to follow your finger or pencil as you move it towards the bridge of the nose, ये कह रहा है कि भाई ये, ये एक्सपेरिमेंट हमारे सर ने, सर आमिर ने मेरे ऊपर किया था जब हम फिजिकल एग्जामिनेशन का जो है वो वीडियो बना रहे थे health Assessment में फिजिकल एग्जामिनेशन का। तो सर क्या कह रहे थे, उस पेंसिल को घुमा रहे थे मेरी आंखों के सामने, फिर उसको नोज़ की तरफ लेके आ रहे थे, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं कि भाई eye assessment when she ask the patient to follow your finger, जैसे ही आपने फिंगर उसके आंखों के सामने से उसकी नोज़ की तरफ लेके गए या कोई पेंसिल वगैरह नोज़ की टिप के ऊपर जो ब्रिज है उसके ऊपर, which are the following test you are perform, ये कौन सा टेस्ट परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, ये कौन सा टेस्ट हम परफॉर्म कर रहे हैं स्टूडेंट्स, तो ये टेस्ट ऑफ कन्वर्जेंस, कौन सा टेस्ट कन्फर्म कर रहे हैं जी students, test of the convergence, इस टेस्ट को कहते हैं टेस्ट ऑफ द कन्वर्जेंस, ठीक है, इसका right answer test of the convergence होगा, ठीक है। ये एक्सपेरिमेंट सर ने मेरे ऊपर किया था, सर आमिर ने, तो जब हम ये लेक्चर शूट कर रहे थे। तो उसके बाद McQs क्या है स्टूडेंट्स कि a nurse doing her assessment proceeds to palpate a client's frontal and maxillary sinuses. कह रहा है कि भाई एक नर्स क्या कर रहा है, असेसमेंट कर रहा है, किसको पल्पेट कर रहा है, पेशेंट की फ्रंटल और मैक्सिलरी साइनसेस को। What should she make sure she checks for, तो इसका राइट आंसर क्या होगा हमारे पास कि भाई टेंडरनेस। क्या होगा इसका राइट आंसर गाइस, टेंडरनेस होगा। उसके बाद McQs हमारे पास, a nurse would use either a Snellen chart or the finger white test wiggle test to assess a client's what, इसको क्या स्नेलिंग चार्ट किस चीज़ के लिए इस्तेमाल की जाती है, आसान सा अल्फाज है, जवाब है विजन के लिए। तो इसका राइट आंसर डियर स्टूडेंट्स क्या होगा, विजन होगा। अच्छा, उसके बाद ये स्टूडेंट्स हमारे पास McQs नंबर 12 की अगर बात करें कि भाई during assessment of pharynx you ask the client to say ah and uvula and soft palate rise centrally, it determine the function of which cranial nerve. तो ये कौन सा होगा, वेगस नर्व होगा गाइस, कौन सा होगा, vagus nerve. Sorry to say मैंने आपको McQs मार्क कराना भूल गया कि भाई कौन कौन से McQs Exams में आए थे हमारे में, तो मैं दोबारा आप पीछे थोड़ा सा लेके जा रहा हूँ आपको McQs के ऊपर जो McQs repeat हुए थे क्योंकि वो हमने भूल गए हैं वो के मार्क करना उन्हें, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इन McQs में से हमारे पास McQs कौन सा आया था कि क्वेश्चन नंबर 1, McQs नंबर 1 आया था, ठीक है, when doing assessment वाला। उसके बाद McQs जो स्टूडेंट्स इनमें से कौन सा था, यस क्वेश्चन नंबर 4 आया था इंस्पेक्टिंग एब्डोमेन, ठीक है, एक ये McQs आया था। और इसके अलावा एक और McQs भी आया था कि भाई एब्डोमेन को हम असेसमेंट कर रहे हैं, अस्कल्टेशन के बाद कौन सा टेक्निक यूज़ होगा, वो McQs भी आया था। एक और McQs आया था असेसमेंट के बाद एब्डोमिनल के बाद से भाई एब्डोमेन की असेसमेंट की टेक्निक है उनको बताएं, वो उनकी सीक्वेंस बताएं, ठीक है, उनकी सीक्वेंस भी आप याद करना, इंस्पेक्शन, अस्कल्टेशन percussion, then last में पल्पेशन। तो उसके बाद अगर MCQs की बात हम करें तो ये क्वेश्चन नंबर 3 भी डियर स्टूडेंट्स आया था। आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी इंपॉर्टेंट हैं ये MCQs। अब शुरू के 4 सवालों में से 3 MCQs तो हमारे पेपर में आए थे, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, उसके बाद अगर MCQs की अगर हम बात करें तो डियर स्टूडेंट्स उनमें हमारे पास आए थे कि भाई हाइपोगैस्ट्रिक रीजन क्वेश्चन नंबर 6 आया था, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 6 आया था डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, उसके बाद अगर बात करें हम MCQs की, इनमें से क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, ए, सेवन, सेवनटीन एज वाला MCQs भी आया था, ठीक है जी स्टूडेंट्स। अच्छा, उसके बाद MCQs अगर हम देखें तो हमारे पास MCQs है भाई कि, हम्म, रोजिंग साइंस वाला, ये MCQs भी आया था, बिल्कुल ये MCQs रोजिंग साइंस वाला आया था, ठीक है। उसके बाद MCQs आया था हमारे पास क्वेश्चन नंबर 11, ये वाला MCQs भी हमारे पास आया था भाई स्नेलन चार्ट वाला। उसके बाद MCQs repeat हुआ था डियर स्टूडेंट्स, ये MCQs भी रिपीट हुआ था। अब यहाँ से दोबारा हम MCQs को कंटिन्यू करेंगे और ये भी पता चलेगा कि MCQs कौन-कौन से आए थे। सॉरी क्योंकि मार्क करना भूल गया था इसलिए हम पीछे चले गए थे। अच्छा, उसके बाद MCQs डियर स्टूडेंट्स हमारे पास क्या है कि during the assessment of a client the nurse gently touches the tip of a sterile cotton swab in the client's eye. Which of the following would be considered an expected response for the client to mark? तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर 13 का हमारे पास क्या है डियर स्टूडेंट्स, इसका राइट आंसर हमारे पास क्या है, ब्लिंक, ठीक है। ये MCQs इंपॉर्टेंट है लेकिन हमारे पेपर में नहीं आया था। उसके बाद MCQs है कभी इस assessing a client for kidney tenderness where would you being, ये MCQs भी हमारे पेपर में आया था, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसका एंगल पूछ रहा था कि इसका कौन सा एंगल होगा, तो उसका एंगल जो होगा वो कोस्टो वर्टिब्रल एंगल होगा, कोस्ट वर्टिब्रल एंगल, ठीक है स्टूडेंट। उसके बाद MCQs नंबर 15 की बात अगर हम करें तो the three things a nurse need to check for when doing an examination on the eyes regarding the external structures is, तो इसका राइट आंसर हमारे पास डियर स्टूडेंट्स वो है कि भाई ए, कौन सा है इसका answer, eyelash disturbance colouring drainage होगा इसमें, eyelash texture shape of eye and drainage देखेंगे, ठीक है। क्या देखेंगे, eyelash distribution colouring and drainage देखेंगे। राइट आंसर इसका हमारे पास क्या है डियर स्टूडेंट्स, डी।
D is the right answer. अच्छा, उसके बाद एमसीक्यूज है भाई, आज 40 years old female come came for evaluation of abdominal pain. She stated that it is worse after eating, especially if she has a meal that is spicy or high in fat. She sh-, has taken antacids but they have not helped the pain. After examining her abdomen, you strongly suspected cholecystitis, यानी cholecystitis, cystitis, cystitis inflammation, chole gallbladder, inflammation of the gallbladder. Which sign on examination increase your, uh, suspicion for this diagnosis? यानी यहाँ पर भी वो हमसे साइन पूछना चाह रहा है कि वहाँ पर साइन कौन सा होगा। तो जो स्टूडेंट्स यहाँ पर साइन कौन सा होगा, सिस्टाइटिस हुआ है, उसमें इन्फ्लामेशन हुई है, तो उसका राइट, राइट आंसर हमारे पास क्या होगा, मार्फी साइंस। क्या होगा डियर स्टूडेंट्स, राइट आंसर इसका हमारे पास होगा Murphy signs. By the way उसके बाद एमसीक्यूज हमारे पास, during the percussion of a client's abdomen the nurse hears a loud high pitched drum like tone, the nurse would document this sound as being. अभी देखो साउंड्स मौज आ रहे हैं जो स्टूडेंट्स, क्वेश्चन नंबर 16 रिपीट हुआ था हमारे पेपर में आया था, उसके नीचे 17 वाला, वाला भी क्वेश्चन भी हमारे पास आया था। During the percussion of a client's abdomen the nurse hears a loud high pitched drum like tone, the nurse would document his sound as, यानी ये कौन सा साउंड होगा, तो ये होगा टिम्पेनी साउंड। ठीक है, क्या, क्या होगा, टिम्पेनी साउंड। जी स्टूडेंट्स, ये साउंड्स आपको बिल्कुल, अ, पढ़ कर जाने हैं health Assessment में, और ये एमसीक्यूज भी आएंगे आपके पास, लेकिन वाइवा में भी आपसे पूछेंगे। जो आप अभी तो आपका ओएसपी होगा तो उसमें आप आ सकते हैं कि भाई मार्फी साइंस कौन से हैं, टिम्पेनी साइंस कौन से होते हैं। ठीक है जी स्टूडेंट, उसके बाद अगर 18 क्वेश्चन नंबर की बात करें तो ये कह रहा है कि भाई what could the nurse assess based solely on the way the client walk into the room. ये कह रहा है कि भाई what could the nurse assess based solely on the way the client walks into the room. तो इसका राइट आंसर होगा हमारे पास भाई gait and posture. Gait and posture जो स्टूडेंट्स, ये एमसीक्यूज भी हमारे पेपर में आया था, ये भी इम्पोर्टेंट है। ठीक है जी स्टूडेंट्स। अच्छा स्टूडेंट्स, उसके बाद एमसीक्यूज है हमारे पास कि which of the following is a clinical manifestation of Bell's palsy. ठीक है जी स्टूडेंट्स, ये कह रहा है कि भाई नीचे दिए गए में से कौन सा मैनिफेस्टेशन है बेल्स प्ले का। तो जी स्टूडेंट्स, इसका राइट आंसर हमारे पास है कि भाई asymmetry of the entire side of the फेस, ठीक है, asymmetry of the entire side of the face, इसका राइट आंसर ये है। ठीक है स्टूडेंट्स, ट्वेंटी की अगर बात करें क्वेश्चन की हम, तो वो कह रहा है कि the nurse notices that a client walks with a limp and has long legs, which of the following aspect of the general survey is the nurse assessing. ये कह रहा है कि भाई एक नर्स, अ, जो है वो नोटिस कर रहा है किसी क्लाइंट को, वो कर रहा है, वॉक कर रहा है, चल रहा है, तो उसमें जो राइट आंसर हमारे पास क्या होगा इसका, तो वो ये जानने की कोशिश कर रहा है कि भाई ये इसमें चलने की सलाहियत है या नहीं, तो जो, जो चलता है उसको हम कहते हैं मोबिलिटी। तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा, मोबिलिटी, ठीक है, जो नहीं पता इमोबिलिटी। तो उसके बाद ट्वेंटी वन की अगर बात करें, कह रहा है कि भाई test for shifting dullness in, uh, perform to assess. Dullness की जो आवाज़ आती है टेस्ट हम करते हैं वो किस चीज़ में हमें सुनने में आता है, तो वो डलनेस की आवाज़ हमें असाइटीज़ में सुनने में आता है। ठीक है जी स्टूडेंट्स, किस में, असाइटीज़, जब एब्डोमेन में फ्लूइड भर जाता है पेरिटोनियल कैविटी में, उसको हम कहते हैं असाइटीज़। उसके बाद एमसीक्यूज हमारे पास कि भाई ट्वेंटी टू कि भाई when a nurse performing the eye examination, eye की एग्जामिनेशन हो रही है, which piece of equipment does she use in inspect the eye structure. आंख के लिए जो चीज़ हम यूज़ करते हैं उसको हम क्या कहते हैं, तो उसको ऑप्थेल्मोस्कोप कहते हैं। ऑप्थेल्मोस्कोप के ज़रिए ही आंख की जो, अ, देख सकते हैं, तो इसका इंस्ट्रूमेंट आंख का जो होता है उसको हम कहते हैं ऑप्थेल्मोस्कोप। और जो आई के लिए, कान के लिए जाते हैं तो उसको हम कहते हैं ओटोस्कोप। अच्छा स्टूडेंट्स, उसके बाद हमारे पास एमसीक्यूज क्या है कि भाई the normal liver span of in adult, ये एमसीक्यूज आया था, इसको हम मार्क कर लेते हैं। ये एमसीक्यूज हमारे पेपर, पेपर में हमारे में आया, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या है कि भाई सिर्फ सिक्स से, ट्वेल्व, सिक्स से twelve centimetre, have you got it. उसके बाद एमसीक्यूज है कि a client comes into the clinic for a routine breast and axilla exam, which assessment technique does the nurse use first during the examination. सबसे पहले नर्स क्या करेगा, इंस्पेक्शन करेगा, उसके बाद आगे जाएगा। तो पहला पहला राइट आंसर इसका क्या होगा भाई, इंस्पेक्शन। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करेगा वो, इंस्पेक्शन करेगा, चाहे वो ब्रेस्ट की हो या किसी भी और पार्ट की बॉडी की क्यों ना हो। उसके बाद एमसीक्यूज है कि भाई the clinic is sponsoring a client education session for breast cancer awareness month, which of the following consideration should be induced to support cultural differences about breast health. तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा कि भाई encourage all females to increase the intake of vitamin A and vitamin E. आपने देखा होगा कि, कि कम्युनिटी में जो एल एच वीज आती हैं, एल एच डब्ल्यूज, वो क्या करते हैं कि वो औरतों को जो प्राइमरी सेशन जो होते हैं स्ट्रक्चर जो हमारा होता है हेल्थ केयर का, तो वो उनको टेबलेट्स देते हैं, विटामिन ए की, विटामिन ई की टेबलेट्स देते हैं। और जिन स्टूडेंट जो छोटे छोटे बच्चे होते हैं उनको जो नज़र का मसला होता है वो नहीं देख पाते हैं रात को या दिन में, तो उनको क्या कहते हैं, उनको क्या देते हैं, विटामिन ए की मेडिसिन देते हैं। हमारे गांव में एक छोटा छोटी सी बच्ची थी, तो दिन में तो वो देख पाती थी लेकिन रात में बेचारी नहीं देख पाती थी, ठीक है। वो आई थी जब बलूचिस्तान साइड से, कलात साइड से, ठीक है। तो एक दफ़ा एल एच वी वाले, एल एच डब्ल्यू जो है ना वो आ रहे थे, मतलब पोलियो के कतरे वगैरह पिलाने आ रहे थे बच्चों को। तो फिर उसकी अम्मा ने डिस्कस किया इसके साथ कि ये इसके साथ मसला है। फिर उन्होंने क्या किया, उसको मेडिसिन दिए, कौन से, विटामिन ए की। फिर उसने वो दो तीन महीने पता नहीं महीना उसने जो वो मेडिसिन खाई विटामिन ए वाले, उसके बाद वो बिल्कुल ठीक हो गया। उसके बाद हम सीखते कि भाई grade plus two pitting oedema is grade two आ गया तो इसका प्लस करो दो इसमें, तो क्या मतलब हो गया, इसका फोर मिलीमीटर डीप होगा, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। अच्छा, उसके बाद ये स्टूडेंट हमारे पास एमसीक्यूज है कि भाई the nurse is going to assess a client blood pressure, blood pressure को असेस करने जा रहा है। To do this the nurse will need to have, क्या एक स्टेथोस्कोप होना चाहिए, एक स्फिग्मोमैनोमीटर, ये तो बहुत ही ईजी सवाल है, ठीक है। उसके बाद एमसीक्यूज हमारे पास कि भाई the clinic is sponsoring a client education session for breast cancer awareness month, which are the following consideration should be the education support of difference but breast health. इसका राइट आंसर भी क्या होगा, इनकरेज ऑल फीमेल्स टू, ये वही एमसीक्यूज है या रिपीट हुआ है, ये एमसीक्यूज रिपीट हो रहा है मेरे ख्याल में। A client is sponsoring a client education session for breast cancer awareness month, which of the following consideration should be induced to support cultural differences about breast health. तो इसका राइट आंसर होगा भाई encourage all females to increase their intake of vitamin A and vitamin E. उसके बाद एमसीक्यूज है students, after auscultating the bowel sounds of a client, अब बाउल साउंड्स के ऑस्कल्टेशन के बाद the nurse realizes the sounds were long, which of the following would be appropriate for the nurse to use document this finding. तो वो क्या करेगा भाई, ड्यूरेशन करेगा। क्यों, क्यों की ड्यूरेशन करेगा, क्योंकि वो बाउल साउंड्स की जो पीरियड ड्यूरेशन है वो लॉन्ग आ रही है। तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा, ड्यूरेशन, ठीक है गाइस। अच्छा, उसके बाद थर्ड एमसीक्यूज हमारे पास क्या है कि during the physical assessment of Mister Ahsan's skin, the nurse observed that Mr. Ahsan's skin color is pale. The nurse expect that Mr. Ahsan may has, क्या होगा उसको, उसका कलर पेल हो गया है, एनीमिया, यानी उसके खून जो है उसका वो कम है, एनीमिया। उसके बाद एमसीक्यूज है कि भाई द नर्स असेस, ये एमसीक्यूज जो स्टूडेंट्स आया था LUMHS में, एक ये आया था, एक और एमसीक्यूज भी था इसी टाइप का जिसकी जॉन्डिस का उसका आंसर था। तो उसके बाद आंसर है क्वेश्चन हमारे पास, the nurse assess a client's vision to be twenty to one fifty, the client asked for an explanation of the numbers, which of the following would be the correct explanation for the nurse to say to the client. तो इसका राइट आंसर जो होगा हमारे पास भाई you see at twenty feet what a person which Normal vision sees at 50 feet, ठीक है, इसका राइट आंसर ऑफ एट 150 फीट। तो इसका राइट आंसर हमारे पास कौन सा है, क्वेश्चन नंबर आंसर बी, इसका राइट आंसर ये है। उसके बाद ये स्टूडेंट्स हमारे पास एमसीक्यूज है कि भाई a nurse conducting an assessment on a client's head would to do what first, सबसे पहले वो क्या करेगा, तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या होगा, इंस्पेक्ट एंड पल्पेट स्कैल्प। तो क्या करेगा, पहले इंस्पेक्ट करेगा और उसके बाद स्कैल्प को क्या करेगा, वो पल्पेट करेगा। इसका राइट आंसर हमारे पास ये है। उसके बाद है कि भाई the nurse is planning to assess the abdomen of an adult male. एक नर्स प्लान कर रहा है असेस करने के abdomen of the an adult man, तो इसका राइट आंसर क्या होगा कि भाई सबसे पहले हम क्या पूछेंगे उससे कि क्या आप यूरिन कर कर आए हो, यानी क्या ask client the empty bladder, क्या उसकी ब्लेडर जो है वो एम्प्टी है, खाली है। जब उसका ब्लेडर एम्प्टी होगा तो उसकी असेसमेंट जो है वो फिर सही तरीके से होगा। अच्छा, उसके बाद हम सर हमारे पास क्वेश्चन है कि भाई सॉरी टू से ये एमसीक्यूज डियर स्टूडेंट्स रिपीट हुआ था। उसके बाद एमसीक्यूज डियर स्टूडेंट्स हमारे पास normal angle at nail base, ये क्या होगा 160। तो इसका राइट आंसर हमारे पास क्या है 160 डिग्रीज। ये एमसीक्यूज बार बार रिपीट हुआ है, इसको बहुत अच्छे तरीके से देखें। और एमसीक्यूज एक ये भी आया था कि भाई नॉर्मल एंगल ए नेल का 180 है, तो बताओ कि ये नॉर्मल साइज में है या एबनॉर्मल है, तो इसका राइट आंसर क्या था एबनॉर्मल, यानी कि नॉर्मल क्या है 160। उसके बाद एमसीक्यूज है कि when performing an ear assessment, आप कान की असेसमेंट करने जा रहे हैं, ठीक है। The nurse noted tenderness of the pinna and tragus movement and the presence of drainage in the external canal, the nurse suspect which of the following. सब तो नीचे दिए गए में से नर्स कौन सा सस्पेक्ट करेगा, तो डियर स्टूडेंट्स इसका राइट आंसर हमारे पास क्या है, इसका राइट आंसर हमारे पास है, इसका राइट आंसर है हमारे पास ओटिटाइटिस मीडिया। क्या है डियर स्टूडेंट्स, ओटिटाइटिस मीडिया। उसके बाद हमारे पास क्वेश्चन नंबर 36 की अगर बात करें तो the nurse ask the client to move his eyes in the shape of an H and then in a large X. The portion of the physical assessment the nurse is completing with this client is assessing extraocular muscle movement. तो इसका राइट आंसर क्या होगा, assessing extra ocular muscle movement. अच्छा गाइस, उसके बाद हमसे कुछ हमारे पास क्या है कि as the nurse introduces the otoscope into a client's ear, ठीक है, the client start to jerk his head and complains of pain, which of the following should the nurse do. तो नर्स क्या करेगा कि भाई सबसे पहले तो क्या करेगा, उसको रिमूव करना चाहिए ना, ऑटोस्कोप को वो क्या करेगा, रिमूव करेगा, ठीक है जी स्टूडेंट्स।
And renal taking care, उसको क्या करेगा कि भाई टेक केयर करेगा। तो इसका है कोई आंसर कि भाई remove the otoscope and renal taking care, not touch the sites for the renal. अच्छा, उसके बाद अगर हम McQs की बात करें डियर स्टूडेंट्स, अच्छा इसको हम पहले को कर देते हैं मार्क, तो ये इसका राइट आंसर है। उसके बाद ये स्टूडेंट्स हमारे पास लास्ट वाले McQs रह गए हैं, तो इनको हम पढ़ेंगे कि ये क्या कह रहे हैं हमारे पास। सो गाइस हमारे पास McQs नंबर 38 है कि भाई which cranial nerve is affected by Bell's palsy. जो बेल्स पाल्सी जो हमने पढ़ा ऊपर, तो उसकी वजह से कौन सा नर्व जो है वो अफेक्ट होगा, तो फेशियल नर्व डियर स्टूडेंट्स इससे अफेक्ट होगा। फेशियल नर्व की काउंटिंग क्या है, एस सेवन, तो राइट इसका क्या है, इसका फेशियल नर्व। ठीक है स्टूडेंट्स, इन इसके बाद हमसे पूछा कि in medical which term is used for impaired near vision, तो उसके लिए हम क्या कहते हैं, मायोपिया। क्या यूज़ करते हैं गाइस, मायोपिया। इसके बाद हमसे कुछ हमारे पास कि during the physical examination of a male client scrotum the nurse palpate a mass, what should the nurse to do next with information. तो इसका राइट आंसर क्या होगा हमारा, perform transillumination to further assess the finding. जो स्टूडेंट्स का राइट आंसर क्या होगा, आंसर नंबर ए, ये शायद टिक ना हो लेकिन हो रहा है, हो रहा है, हो रहा है। क्या होगा इसका right answer, performing transillumination further, ठीक है। उसके बाद इस नंबर पर आंसर है ट्वेंटी नंबर वन है क्वेश्चन की during the breast exam the nurse asked the client to raise her arms over her head, why did the nurse change the client's position. क्यों चेंज करना चाह रहा है इसकी उसको, वो किस लिए कि स्किन की dimpling is assess in the position, इस पोजीशन में वो क्या करना चाहता है, स्किन की डिम्पलिंग को चेक करना चाह रहा है। सो जो स्टूडेंट्स ये थे आज हमारे पास health Assessment 1 के McQs। उम्मीद करता हूँ कि एक्सप्लेनेशन आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। और इसके बाद अगर ये आपको समझ में आ गए हैं तो काइंडली Mr Sanaullah Lectures को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, लाइक एंड शेयर भी ज़रूर कीजिए ताकि दूसरे जो सब्जेक्ट्स हैं उनकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। ठीक है dear students, health Assessment 1 clear हो गया हमारा। तो वस्सलाम, मिलते हैं अगले लेक्चर में।